बहु आयामी यहां हैं बहु आयामी क्योंने डॉक्टर इन्खिसिक्स हैं जंबु इमेसिटी से देगें चियर परसन ब्रामिशी पामरा शांकी विदिया पीच उटमूर में कार्या रखने बिंकर इन धिल्मिल दीव जलाते हैं जिलने दीव जलाते हैं पांच में दिया कॉंफरेंस का रिजल्ट आता है वो तब भी आगी करें तो वहारे को ने दिल्टी में नए बार सशन बोर्टिक्स की बात क्योंगा और आपका बदूंकर बात आई हूँ अगर अगर फेल हो गया तो शाहिए नमारा राखनो फेल हो सकता है मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि आज हमने अपने अधूंपूर डिस्ट्रिट के जितने भी मेरिटोरी स्टूडेंट्स हैं जैसे कि जिन्होंने नीट कॉलिफाई किया है जिन्होंने के एस में जो भी करजल निकला है उसमें जिन्होंने कॉलिफाई किया हुआ है और जो ITI में जिन्होंने पास किया हुआ है और प्लस जिन्होंने 10th में 12th में जिन्होंने एक्सेल किया हुआ है हमने आज उनको सभी को यहां पर honor करने के लिए बुलाया हुआ है मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह ट्रस्स की तरफ से यह तीसरा function है हम हर साल यह function करते हैं और तीसरे बार हम यह function कर रहे हैं और मैं आपको बताना चाहूँगा कि NEET में हमारे अधुंपुर के लिए बहुत proud की बात है कि 19 students ने qualify किया हुआ है 9 KS officers हैं जो हमारे यहां से select हुए हुए है एक ITI का student है जो यहां select हुए हुए प्लस 32 military students हैं जिन्होंने CBSE state board 10th और 12th में excel किया हुए प्लस B.A. और graduation में top किया हुए साथ में बताना चाहूँगा कि आज के जो मारा function है इसमें जो professor है उनका नाम है Dr. Lalit Maghotra यह professor है physics department के और यह president है जमू में डोगरी संस्थान के तो जो आज का हमारा function है वो हमने इसलिए रखा होता है क्योंकि हम जो हमारा youth है हम उसको motivate करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि जो इन बचों ने जो एक example का काम किया हुए अपने जो हमारे state को जो उन्होंने proud feel करवाया हुए इनको देखके जो आने वाली PD है वो भी इनसे सबक ले और वो भी हमारे देश का हमारे society का और हमारी state का जो नाम है उसको रोशन करें